आज के समय में लोग अपने घर में हो रही शादी को यादगार बनाने के लिए काफ़ी सारा पैसा खर्च करते हैं। इन खर्चों में वो ये बिल्कुल भी नहीं देखते कि कहाँ और क्यों इतना पैसा खर्च हुआ है। ऐसा ही गुजरात के जामनगर में हाल ही में हुई शादी में भी देखने को मिला। इस शादी में जो खर्चा हुआ उससे ज़्यादा दूल्हे के परिजनों ने बारात के दौरान नोटों की बारिश से कर दिया। दरअसल शनिवार को ही इस शादी का एक वीडियो सामने आया है। इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कैसे बारात में नोटों की गड्डियां उड़ाई जा रही हैं। जानकारी के मुताबिक इस शादी में बारातियों ने करीब नब्बे लाख की गड्डियां उड़ा दी। बारातियों ने सौ और दो सौ के नोट ही नहीं, पाँच सौ और दो हज़ार रुपये के नोट भी हवा में उड़ाए। इस दौरान सड़क पर नोटों की परत सी लग गई। वहां मौजूद लोगों को लगा जैसे नोटों की बारिश हो रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये शादी चेला गांव में जडेजा परिवार में आयोजित की गई थी। ऐसा बताया जा रहा है कि शादी में उड़ाए पैसे को पांच गांव की गौशालाओं को दान कर दिया जाएगा। शादी के बाद दूल्हा ऋषिराज जडेजा हेलीकॉप्टर से दुल्हन को विदा कर गांव कुनड़ ले गया। बताया जाता है कि ऋषिराज के बड़े भाई यशपाल ने एक करोड़ की कार तोहफे में दी है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.